Assalamu alaikum dear students. Dear students, today is my topic is integrated administrative system. तो प्यारे बच्चों, जो ये इंटीग्रेटेड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है, ये चंद और पावर्स है, बड़े पावर्स जो सेंट्रल को कॉन्स्टिट्यूशन ने दिए हैं। तो जैसे कि आपको मालूम है कि पहले मैंने आपको सेंटर के पावर्स पढ़ाए, तो आज मैं कुछ और पावर्स सेंट्रल के आपको बताने जा रहा हूँ। तो टॉपिक का नाम है integrated administrative system. The All India services are common to the entire territory of India and officers chosen for these services serve in the administration of the states. जैसे कि आप जानते हो कि जो <clears throat> सिविल सर्विसेज है, जो सिविल सर्विसेज के एग्ज़ाम्स होते हैं या सिविल सर्विस के में जो अपॉइंट होते हैं वो ऑल इंडिया लेवल पे होते हैं, यानी ये पावर सेंटर के पास होता है, यानी जिसको हम यूपीएससी कहते हैं, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। तो उसमें जो हमारे ऑफिसर्स होते हैं वो किसी भी स्टेट में आ, काम कर सकते हैं। वो एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल के ऑफिसर्स होते हैं तो वो किसी भी स्टेट में काम कर सकते हैं और ये पावर्स भी सेंटर के पास रखे गए हैं। Thus an IAS officer who becomes the collector or an IPS officer who serves as the commissioner of police are under the control of the central government. तब हम ये कह सकते हैं कि जो हमारे आईएएस ऑफिसर्स होते हैं, आईएएस इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, या हमारे पास आईपीएस ऑफिसर्स होते हैं यानी इंडियन पुलिस सर्विस, ये आईएएस ऑफिसर्स या इन ये आईपीएस ऑफिसर्स हिंदुस्तान के किसी भी कोने में अपना काम अंजाम दे सकते हैं। States can neither take disciplinary action nor can they remove these officers from service. और स्टेट्स के पास ये पावर नहीं होता है कि वो उनके खिलाफ कोई डिस्पेंस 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 सॉरी कोई एक्शन, डिसिप्लिनरी एक्शन या कोई भी सज़ा वो इनको नहीं दे सकते हैं। यानी कि जो ये आईएएस ऑफिसर होता है या आईपीएस ऑफिसर होता है, स्टेट के पास ये पावर नहीं होता है कि वो उनको रिमूव करे ऑफिस से, कि उनको निकाल सके या उनके खिलाफ कोई डिसिप्लिनरी एक्शन ले सके। ठीक है, तो आर्टिकल 33 और 34 ये आर्टिकल्स हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में है, एक आर्टिकल 33 और एक आर्टिकल 34, ये अथोराइज करती है पार्लियामेंट को to protect persons in the service of the union or state in respect of any action taken by them during martial law or mention or restore order. तो क्या है ये <clears throat> जो ये आर्टिकल 33 एंड 34 है, ये अथोराइज करते हैं पार्लियामेंट को पार्लियामेंट ऑफ इंडिया को ये अथोराइज़ करते हैं कि ये प्रोटेक्ट करे ऐसे पर्सनस को या ये ऐसे ऑफिसर्स को जो आईएएस हो या जो आईपीएस हो, उस वक़्त उनको प्रोटेक्ट करे जब वो कभी भी कोई एक्शन लेते हैं, जब लॉ एंड ऑर्डर का मामला हो या कोई और मामला हो, जब कोई भी एक्शन वो लेते हैं जो एक्शन ख़तरनाक एक्शन होती है या जिसको हम सख्त एक्शन के नाम से भी पुकार सकते हैं, यानी जब कभी भी ये लोग, ये ऑफिसर्स, चाहे वो आईपीएस हो या आईएएस हो, जब कभी भी ये लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन रखने के लिए कोई सख्त एक्शन लेते हैं तो उस वक़्त पार्लियामेंट की ज़िम्मेदारी है कि ये इनको प्रोटेक्ट करे, ये इनको प्रोटेक्ट करे। ओके, यानी कि मान लो कि अगर कोई आईपीएस ऑफिसर कोई सख्त कदम उठाता है कहीं पे लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए, तो उसकी प्रोटेक्शन पार्लियामेंट करती है। तो उसकी प्रोटेक्शन यानी पार्लियामेंट उसको फ्री हैंड देता है कि जाओ आप ये एक्शन ले लो, मगर law and order law and order को मेंटेन रखो। ठीक है। This provision further strengthens the powers powers of the union government. तो इससे क्या, ये जो प्रोविज़न रखा गया है आर्टिकल 33 और 34 में, इससे क्या होता है, इससे और ज़्यादा पावर्स जो है यूनियन गवर्नमेंट के वो ताकतवर बन जाते हैं। यानी आर्टिकल three thirty three and thirty four ने और ज़्यादा ताकतवर बनाया है यूनियन गवर्नमेंट को, यानी पावर्स ऑफ यूनियन गवर्नमेंट को। Okay, the armed force special power act, जिसको हम अफसपा भी कहते हैं, has been made on the basis of these provisions. इन्हीं प्रोविजंस को मद्देनज़र रख, रख, रखते हुए जो ये हमारे पास आज ये अफसफ़ा है, जिसको हम armed force special power act के नाम से जानते हैं, ये भी एक इसी की एक कड़ी है। यानी कि जो ये ऑफिसर्स थे, यानी ये पुलिस के या आईएएस ऑफिसर्स थे, ये फ्री हैंड नहीं था उनके पास, ये कोई भी एक्शन लेने से कतराते थे। तो एक एक एक्ट लाया गया जिसको कहते हैं armed force special power act, इससे इनको फ्री हैंड मिल गया, यानी ये कभी भी कुछ भी कर सकते हैं। The act has created tensions between the people and the armed forces on some occasion. किसी किसी वक्त ये एक्ट जो है ये क्रिएट करता है टेंशन लोगों के लोगों में भी और फोर्स आर्मड फोर्सेस में भी किसी किसी जगह पे। ओके, तो these are the integrated administrative system. ये थे कुछ और पावर जो स्ट्रेंथ करते हैं यूनियन गवर्नमेंट को, या हम कहेंगे कि ये कुछ और ऐसे पावर्स थे जो सेंटर के पास थे, जो स्टेट के पास नहीं रखे गए थे in federal system. Now our next topic is conflicts in Indian federal system. कुछ कन्फ्लिक्ट्स भी रहे हमारे इंडियन फेडरल सिस्टम में। From time to time, states have demanded that they should be given more powers and more autonomy.
वक्त वक्त पर क्या हुआ, जो ये स्टेट्स थी ये आ, चाहती थी कि हमारे पास ज़्यादा पावर्स होने चाहिए, हमारे पास मोर ऑटोनॉमी होनी चाहिए। तो क्या हुआ, this leads to conflicts and tensions in the relations between centre and the states. क्योंकि सेंटर और स्टेट्स के रिलेशंस अच्छे होनी चाहिए, वहाँ पे कोऑपरेशन होनी चाहिए, मगर जो कुछ स्टेट्स ऐसी है जो ज़्यादा ऑटोनॉमी चाहते हैं और ज़्यादा पावर्स चाहते हैं, तो इनकी वजह से इनकी वजह से क्या हुआ, जो ये रिलेशंस थी बिटवीन सेंटर एंड स्टेट, तो ये इनमें कन्फ्लिक्ट्स पैदा हो गए, इनमें टेंशन्स पैदा हो गए। While the legal disputes between the center and the states or between states can be resolved by the judiciary. अगर हम देखते कि लीगल डिस्प्यूट्स है, अगर स्टेट्स और सेंटर के दरमियान कुछ लीगल डिस्प्यूट्स आते हैं तो उन लीगल डिस्प्यूट्स को हम जुडिशरी के ज़रिए सॉल्व करते थे, मगर ये ऐसे डिस्प्यूट्स हैं जिनको जुडिशरी के ज़रिए हम सॉल्व नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये जो ऐसे डिस्प्यूट्स हैं ये ऐसी लड़ाई है कि कुछ स्टेट्स जो है वो मोर अटोनमी चाहते हैं, मोर पावर्स चाहते हैं। ठीक है, demands for autonomy are of political nature. जो ये डिमांड है अटोनमी की डिमांड, ये पॉलिटिकल नेचर की होती है and need to be resolved through negotiations, और इन इनका हल नेगोशिएशंस के ज़रिए ही निकल सकता है। इनका हल जुडिशरी के ज़रिए नहीं बल्कि इनका हल नेगोशिएशंस के ज़रिए निकल सकता है, because they are of political nature, क्योंकि ये पॉलिटिकल नेचर के आ, मसले होते हैं, जैसे कि अटोनमी मांगना, मोर अटोनमी मांगना, ये एक पॉलिटिकल नेचर का मसला होता है। इसको हम फिर जुडिशरी के ज़रिए हल नहीं निकाल सकते हैं, बल्कि इसको नेगोशिएशंस के ज़रिए हल निकालना पड़ता है। क्योंकि अगर ये लीगल डिस्प्यूट होता, अगर ये लीगल डिस्प्यूट होता कि स्टेट जो कोई चीज़ मांगती है ये लीगल है, ये कानूनी हक है, तो इसको जुडिशरी हल कर सकती थी, मगर ये ऐसा ऐसी डिमांड है जो पॉलिटिकल नेचर की होती है और इसको नेगोशिएशंस के ही ज़रिए हल किया जा सकता है। In the 1950s and early 1960s, यानी 1950 के बाद और 1960 से पहले पहले, the foundation of our federalism was laid. जो फेडरलिज्म की फाउंडेशन है वो जवाहरलाल नेहरू ने डाली, यानी नाइनटीन फिफ्टीज़ के बाद में और नाइनटीन सिक्सटीज़ से पहले, यानी 1950 से 1960 के बीच में जो फेडरलिज्म की बुनियाद थी वो जवाहरलाल नेहरू ने डाली। उस वक़्त क्या था, उस वक़्त एक ऐसा पीरियड था हिंदुस्तान का जब कांग्रेस डोमिनेंस थी, जब हर जगह कांग्रेस की हुकूमत थी, यानी स्टेट्स में भी कांग्रेस की हुकूमत थी और सेंटर में भी कांग्रेस की हुकूमत थी। तो कन्फ्लिक्ट्स की बात ही नहीं आती। जब जब स्टेट्स में भी कांग्रेस हो, सेंटर में भी कांग्रेस हो, तो डिस्प्यूट्स कहाँ से आएँगे? डिस्प्यूट्स तब आते हैं जब स्टेट्स में कोई अलग गवर्नमेंट हो और सेंटर में कोई अलग गवर्नमेंट हो। जब एक ही गवर्नमेंट वहाँ भी हो और यहाँ भी हो, तब डिस्प्यूट्स नहीं होते हैं। तो it was the period of Congress dominance over the centre as well as the states except on the issue of formation of new states the relation between the center and the states remains remained quite normal during this period. इस पीरियड में बिल्कुल नॉर्मल नॉर्मल सी रही between states and the centre except except किस बात पर कि न्यू स्टेट्स हम कैसे बनाएँगे। न्यू स्टेट्स बनाने पे कुछ कन्फ्लिक्ट्स रहे, मगर आम तौर पे सेंटर और स्टेट में उस वक़्त बिल्कुल नॉर्मल सी रही। In the middle of 1960s Congress dominance declined. In the middle of 1960s 1960 के बीच में जो कांग्रेस की डोमिनेंस थी, जो हर जगह कांग्रेस ही कांग्रेस थी, वो कम होने लगी। Somewhat and in large number of states opposition parties came to power. Centre में ये कम होने लगी, मगर स्टेट्स में ये ज़्यादा हो गई, यानी जो उनकी डोमिनेंस थी वो स्टेट्स में अब ख़त्म होने लगी, वहाँ अपोजिशन पार्टीज़ भी सामने आ गई। फाइनली सिंस the 1990s, जब हम 1990 की बात करेंगे, Congress dominance has largely ended. Congress dominance ख़त्म हो चुकी थी, यानी कांग्रेस का कांग्रेस ख़त्म होने वाली थी। And we have entered an era of coalition politics specially at the centre. और हमें सेंटर में अब कोएलिशन गवर्नमेंट सामने आ गई, यानी 1990s में जो कांग्रेस की डोमिनेंस थी, लगभग आज़ादी तो उन्नीस सौ सैंतालीस में हुई, उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर मिडल नाइनटीन सिक्सटीज़ तक कांग्रेस की ही डोमिनेंस रही। नाइन्टी मिडल नाइनटीन सिक्सटीज़ में थोड़ी बहुत कम हो गई और नाइनटीन नाइन्टीज़ में आम तौर पे ये ख़त्म ही हो गई और हमारे पास कोएलिशन गवर्नमेंट सामने आ गई, सेंटर में भी और स्टेट्स में भी। In the states too different parties both national and regional have come to power. तो स्टेट्स में क्या हुआ, तब तक स्टेट्स में तो रीजनल पार्टी आती थी और नेशनल पार्टी नहीं आती थी। अब जाके नेशनल पार्टीज़ भी पावर में आने लगी और रीजनल पार्टीज़ भी पावर में आने लगी। This has resulted in a greater say for the states, respect for diversity and the beginning of a more mature federalism. तो इससे क्या हुआ, इससे स्टेट्स में जो रेस्पेक्ट था डाइवर्सिटी का वो बहाल हो गया और मैच्योर फेडरलिज्म बन गई। It is in the second phase that the issue of autonomy become very potent politically. तो ये इसका सेकंड फ़ेज़ था जब जो इशू ऑफ ऑटोनॉमी था वो वेरी पोटेंट बन गया पॉलिटिकली। Thank you. तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा डिमांड्स फॉर ऑटोनॉमी। किन किन स्टेट्स ने ऑटोनॉमी की डिमांड की, यानी इंडिया में अगर हम इस वक्त देखेंगे हमारे पास 29 स्टेट्स है एंड सेवन यूनियन टेरिटरीज़ है, मगर प्रेजेंट में प्रेजेंट में 29 से घट के 28 स्टेट्स बन गई है और 9 से बढ़ के 11 यूनियन टेरिटरीज़ बन गई है, क्योंकि जे एंड के भी एक यूनियन टेरिटरी बन गई और लद्दाख भी एक यूनियन टेरिटरी बन गई और ये एक स्टेट थी तो इसको स्टेट से हम इसको माइनस करेंगे और यूनियन टेरिटरीज़ में इसको ऐड करेंगे। तो इसमें देखेंगे कि इसमें डिमांड कितने लोगों ने की ऑटोनॉमी की, यानी अंदरूनी खुद मुख्तारी की डिमांड कितने लोगों ने की, वो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा। Thank you.